आज हम बनाएंगे दो तरह के रायते की रेसिपी, जिन्हें बनाने में कुछ भी समय नहीं लगता है, बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। एकदम बेसिक मसालों से बनाकर तैयार करेंगे। आप इन्हें गर्मियों में ठंडा ठंडा सर्व कीजिए, ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में या पीने में। आप इन्हें पूरी कचौड़ी, दाल चावल, सब्जी, रोटी किसी के साथ सर्व कीजिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर खीरे का raita बना लेंगे। तो खीरे का raita बनाने से पहले हम ना खीरे को यहाँ पर काट के चेक कर लेंगे कि खीरा कड़वा तो नहीं है। अगर खीरा कड़वा होगा तो हम दूसरा खीरा ले लेंगे, क्योंकि अगर खीरा कड़वा होगा ना तो पूरा raita ही ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हम उसको पहले ही चेक कर लेंगे। तो ये लीजिए, मैंने खीरे को ना बढ़िया से छील लिया है। अब ना हम इसको धो करके ले लेंगे। तो मैंने खीरे को बढ़िया से धो लिया है। अब हम कद्दूकस में इसको घिस लेंगे। तो मैंने यहाँ पर बारीक वाले कद्दूकस का यूज़ किया है। तो ये लीजिए, मैंने यहाँ पर खीरे को खूब बढ़िया से घिस लिया है। अब हम इसको रख देंगे साइड में। तो चलते हैं हम अगली तैयारी में। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया और अब डाल देंगे हम इसमें एक कप फ्रेश दही। तो आप कोशिश कीजिए एकदम फ्रेश दही ले, ज़्यादा खट्टा दही ना ले, क्योंकि ज़्यादा खट्टे दही से ना raita अच्छा नहीं बनता है। एकदम खट्टा raita खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो हम यहाँ पर खूब अच्छे से इसको फेंट लेंगे। अब हम डाल देंगे यहाँ पर एक छोटा चम्मच काला नमक, थोड़ा सा नॉर्मल नमक, आधा चम्मच जीरा पाउडर। तो मैंने ये जीरे को भूनकर बनाया पाउडर, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर और टेस्ट आएगा खीरे के रायते में, ये ज़रूर डालिएगा। तो अब हम यहाँ पर इसको बढ़िया से मिला लेंगे। तो अब हम यहाँ पर मिलाएंगे जो हमने खीरे घिस के रखे हैं, वो खीरे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो खीरे ऐड करने के बाद हम यहाँ पर इनको खूब बढ़िया से मिला लेंगे। तो आप यहाँ पर पानी अपने इच्छा के अनुसार मिलाइएगा। अगर आपको ज़्यादा लिक्विड चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड कीजिएगा। तो मैं यहाँ पर ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी, मैं केवल यहाँ पर आधा कप पानी ऐड करूँगी, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने यहाँ पर खीरे के रायते को नहीं तो ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही तो ज़्यादा पतला, बस नॉर्मल सा रखना है। तो इतनी कंसिस्टेंसी ठीक है, तो बस इतना ही हम लिक्विड रखेंगे। तो अब हम लगाएंगे इसमें बढ़िया वाला तड़का। तो मैंने लिया यहाँ पर तड़का पैन। अब हम यहाँ पर एक छोटा चम्मच तेल डालकर तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और वन फोर्थ चम्मच डाल देंगे यहाँ पर हींग। हींग डालने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा करी पत्ता डालकर अच्छे से इसको मिला लेंगे। तो आप यहाँ पर ये तड़का पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप तड़का लगाना चाहो तो लगाइए, पर लेकिन तड़का लगाने से क्या होता है, रायते का स्वाद दो से चार गुना बढ़ जाता है। तो ये लीजिए हमारा तड़का तैयार है। तो गैस को ऑफ कर देंगे। तो अब हम यहाँ पर लगा देंगे बढ़िया वाला तड़का। तो ये लीजिए हमारा खीरे का एकदम टेस्टी वाला raita बनकर तैयार है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये raita बहुत ही टेस्टी लगता है और एकदम सिंपल मसालों से, बेसिक मसालों से बना raita बहुत ही टेस्टी लगता है खाने और पीने में। तो चलिए हम दूसरा raita बनाने की तैयारी पे चलते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर लिया एक बाउल, एक कप फ्रेश दही डाल देंगे। तो अब हम यहाँ पर इसको खूब अच्छे से फेंट लेंगे।
तो बढ़िया से फेंट लेंगे हम दही को। तो raita बनाते समय आप ना दही को खूब बढ़िया से फेंट ले, उससे ना raita बहुत स्मूथ और अच्छा बनता है। तो अब हम यहाँ पर एक कप बूंदी डाल देंगे। तो मैंने ये थोड़ी सी हल्के मसाले वाली बूंदी ली है, अगर आपके पास सिंपल बूंदी हो तो आप वो ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये ज़्यादा तीखे मसाले वाली बूंदी नहीं ली है। तो अब हम यहाँ पर इसमें थोड़ा पानी ऐड कर देंगे। तो आप यहाँ पर पानी जितनी आपने दही ली है ना उतना ही पानी ऐड कर दीजिए। तो मैंने एक कप दही ली थी तो एक कप पानी ऐड कर दूँ, क्योंकि बूंदी जो है ना पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है, तो फिर उससे क्या होता है raita बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। अगर आप थोड़ा और ज़्यादा ऐड करना चाहो तो कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर इसको खूब मिला लेंगे अच्छे से। तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी ऐड कर दिया है। तो अब हम यहाँ पर इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच नॉर्मल नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर। तो जीरा पाउडर को भून कर लिया है मैंने यहाँ पर, खूब बढ़िया से मिला लेंगे। तो अच्छे से मिलाने के बाद हम यहाँ पर इसमें भी खूब बढ़िया वाला तड़का लगाएंगे। तो अब मैंने यहाँ पर लिया एक तड़का पैन और अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम को लो रखेंगे, एक छोटा चम्मच तेल डालकर गर्म कर लेंगे। तेल जैसे ही गर्म हो जाए तो एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। तो जीरा डालने के बाद हम यहाँ पर वन फोर चम्मच डाल देंगे हींग। हींग डालने के बाद मैंने यहाँ पर लिए थोड़ी सी लाल मिर्ची, ये सूखी वाली लाल मिर्ची, इनके बीज हटा कर ले लिए हैं। तो अच्छे से मिलाएंगे और ये बढ़िया वाला तड़का लगा देंगे हम बूंदी के रायते में। तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप तड़का लगाना चाहो तो लगा दीजिए, नहीं तो रायते को ऐसे ही सर्व कर दीजिए। ये ऐसे भी टेस्टी लगता है पीने में, पर लेकिन जैसा मैंने आपको पहले बताया तड़का लगाने से जो रायते का स्वाद है वो दो से चार गुना बढ़ जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल ना जाएँ। तो मिलती हूँ अपनी अगली एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।